नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे ऑनलाइन लेक्चर सीरीज में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Discrete structure and theory of logic में हम बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ सेट का। प्रीवियस लेक्चर में हमने कई सारे टाइप्स के बारे में डिस्कस किया था, जो आप प्रीवियस लेक्चर में जाके देख सकते हैं। आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। आज हम उसी टाइप ऑफ सेट में काफ़ी इंपॉर्टेंट जो टाइप्स है सेट का, उसी को डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है Power set. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका। इससे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, प्रूफ आता है और थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी इससे आ सकते हैं शॉर्ट क्वेश्चन में। तो सबसे पहले Definition देखते हैं। Power set of any set A, बहुत ध्यान समझिएगा, power set of any set A is defined as the set containing all the subset of set A. ध्यान दीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट लाइन है कि Power set क्या है। Power set किसी भी सेट ए को किस तरह से डिफाइन करता है कि कोई सेट ए जो है उसके जितने भी सबसेट हैं, जितने भी उसके सबसेट बन सकते हैं, उन सारे का एक सेट बनाएगा, that is power set. Power set is a set A is defined as set containing all the subset of set A. मतलब एक सेट ए में जितने भी एलिमेंट है उसका जितने भी सबसेट बन सकते हैं उस टोटल का कलेक्शन का जो एक सेट बनेगा उसी को हम कहेंगे power set. It is denoted by P A. मतलब जो भी सेट का नाम है, जैसे आप सेट ए लिखे तो हमने Power set ए कर दिया यहाँ पे। एंड Power set का एक Formula है जिससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं the power set of any set A has two power n element. यहां से जस्टिफाई कर सकते हैं आप कि किसी भी Power set में कितने नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे जब हम किसी भी सेट का Power set निकालेंगे then. समझिएगा एग्जांपल से बहुत क्लियर हो जाएगा आपको। सेट हमने लिया यहाँ पे ए, जिसमें ए बी सी तीन एलिमेंट हैं। <clears throat> मुझे कैलकुलेट करना है Power set ए, इसी का ए का Power set कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे देखिए, आप एक चीज तो निकाल सकते हैं यहाँ पे कि इस Power set में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होंगे, इस फार्मूले से निकाल सकते हैं टू पावर एन से। तो टू पावर एन मतलब यहाँ पे अगर हम करें टू पावर कितने एलिमेंट है थ्री, तो कितने आ जाएगा एट। मतलब जो Power set बनेगा इसका उसमें एट एलिमेंट तो होंगे। ये तो यहां से निकल गया फार्मूले से, लेकिन कौन कौन से एलिमेंट है वो देखिए। हम निकालेंगे यहां से पी ए, पी एक सेट बनेगा, Power set है तो मतलब एक सेट बनेगा, सेट बनेगा तो करली ब्रेस में होगा। एलिमेंट क्या क्या है देखिए, तीन है ए बी सी। एक चीज ध्यान रखिएगा, जब हम सबसेट की बात कर रहे थे प्रीवियस लेक्चर में, हमने बताया था कि फाई या नल सेट या जिसको एम्प्टी सेट कहते हैं, वो ऐसा एक एम्प्टी सेट है जो किसी के भी किसी भी सेट का सबसेट हो सकता है। मतलब जितने भी सेट हैं उन सब का सबसेट फाई हम लेके चल सकते हैं, फाई होता ही होता है सबका सबसेट। तो हम एक फाई यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंक्लूड कर लेंगे।
ठीक है, मतलब जब भी हम Power set निकालेंगे फाई तो आ ही जाएगा, क्योंकि नल सेट है, एम्प्टी सेट है, वो सबका सबसेट होता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कितने एलिमेंट, एक दो तीन है, तीन एलिमेंट, मतलब अब इसके कितने सबसेट बन सकते हैं बनाइए। एक क्या हम ए ले सकते हैं, ए ये जो सबसेट आप इसका है, देखिए ए इसमें है, बी बन रहा है, बी बी भी इसका सबसेट है, सी सी भी इसका सबसेट है, है ना। अगर हम दो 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 सेट का लें, बी ए, ए और बी, ए बी भी सेट है, सबसेट है इसका, और ए और सी, ए भी सबसेट होगा, बी और सी, ए भी सबसेट होगा, और तीनों के साथ ए बी सी, ए भी एक सबसेट होगा। ध्यान दीजिए आर्डर मैटर नहीं करता, हम जैसे ए बी सी लिखे हैं तो हम सी बी ए भी लिखे, मतलब एक ही है, मतलब आर्डर कोई जरूरी नहीं है कि इसी सीक्वेंस में किसी आर्डर में हो, एक ही काउंट होगा। तो अब देखिए, अब यहाँ पे हम इसको कर रहे हैं क्लोज, इस वाले को। अब देखिए इसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने बने, एक तो सबसेट ए हो गया one two three four five six seven eight, यही फार्मूले से आया था एट, तो इस तरह से Power set इसका बन गया इस वाले का। अगर हम इसका Power set निकालें, Power set पी सी, ये सी दिया हुआ ना यहाँ पे, इसका Power set क्या होगा, देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट दिया हुआ टू, टू दिया हुआ, फार्मूले से टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट निकाल सकते हैं, टू पावर टू मतलब फोर। जो Power set बनेगा उसमें कितने एलिमेंट होंगे, चार एलिमेंट तो होंगे। कैसे होंगे निकालिए। सबसे पहले फाइव हम ऐड कर लेंगे, क्योंकि फाइव क्या है, नल है, वो तो सभी में होगा, उसको हम ले लेंगे, इंक्लूड कर लेंगे। इसके बाद वन, वन भी इसका सबसेट है, इस सेट का सबसेट वन है, टू भी इसका सबसेट है, वन टू दोनों का साथ में सबसेट है। ठीक है, टू वन लिखें या वन टू, दोनों का मतलब एक ही है। अब देखिए कितने कितने बन गए यहाँ पे, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कितने थे, फोर, फार्मूले से फोर आ गए। क्लियर है ना, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, अब आप इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व करेंगे खुद से तो निकल जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे सॉल्व करके दिखा दे रहा हूँ। जैसे क्वेश्चन दिया ए इक्वल टू ए, यहाँ पे केवल एक एलिमेंट है, तो इसका Power set क्या बनेगा। Power set मतलब देखिए हमने बोला फाई तो सभी में होगा, फाई हमने ऐड कर लिया, यहाँ पे एक ही एलिमेंट है ए, तो यहाँ पे हो जाएगा ए, ए जे सबसेट आप ए आपका बन गया। फार्मूले में देखेंगे एक एलिमेंट के साथ तो टू पावर वन मतलब एक ही आपका, दो ही आएगा, दो एलिमेंट यहाँ पे है ऑलरेडी। ठीक है, ऐसे ही अगर पी ए इस केस में निकालें, देखिए यहाँ पर अब यहाँ थोड़ा सा देखिए ट्रिकी है, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं। ए इक्वल टू फाइव दिया हुआ है और फिर से करली ब्रेस में फाइव दे रखा है, मतलब यहाँ पे दो एलिमेंट हैं या नल है, आप रिकॉल कीजिएगा, जब हम नल एम्प्टी सेट को बता रहे थे तो हमने क्या बोला था, अगर ए इक्वल टू फाइव लिखा हो या ए इक्वल टू ऐसे एम्प्टी दिया हो तभी ए नल होगा, अदरवाइज नल नहीं माना जाएगा। तो यहाँ पे कुछ ऐसा है क्या, केवल फाइव लिखा नहीं, फाइव है लेकिन ब्रैकेट करली ब्रेस के अंदर है तो एज ए एलिमेंट काउंट होगा। दूसरा यहाँ पे देखिए ये भी करली ब्रेस के अंदर यहाँ पे फाइव है, अगर ये फाइव केवल ऐसे केवल करली ब्रेस ओपन होता तो नल हो जाता, लेकिन यहाँ किसके अंदर फाइव दिया मतलब ये भी एक एलिमेंट काउंट हो रहा है। तो अब इसका कैसे बनाएंगे हम, देखिए पहले हम फाइव तो ऐड कर देंगे, एक फाइव ऐड कर दिए किस केस में, क्योंकि फाइव सभी सेट का सभी सेट का सबसेट होता है। अब इस एलिमेंट को देखिए, हमने लिया इसको, इसको इंडिविजुअली लेंगे, यहाँ पे दो एलिमेंट हो गया ना, एक एलिमेंट ए हो गया, दूसरा एलिमेंट ए हो गया। तो पहला एलिमेंट फाइव हमने ले लिया, ठीक है। दूसरा एलिमेंट करली ब्रेस के साथ में है, तो करली ब्रेस के साथ में हमने लिया फाइव और एक करली ब्रेस और लगाएंगे क्योंकि ये जैसे हमने इसका इस पे इस फाइव पे करली ब्रेस लगाया, ठीक है। अब एक दोनों के साथ बनेगा, मतलब फाइव होगा और करली ब्रेस में फाइव होगा, ठीक है, और ये वाला अब क्लोज होगा। तो कितने देखिए यहाँ पे दो एलिमेंट थे, अब चार बन गए ना, वन टू थ्री फोर, इस तरह से बन जाएंगे। कंफ्यूजन मत होइएगा, हमेशा एक कंफ्यूजन क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में जानबूझ के, फाइव के साथ ऐसे करली ब्रेस में लगा के कि आप कंफ्यूज हो जाएं। देखिए यहाँ पे फिर से दिया ए इक्वल टू फाइव, केवल फाइव लिखा है करली ब्रेस में, मतलब यहाँ पे एम्प्टी नहीं है, एक सिंगल एलिमेंट की बात कर रहा है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, एक तो बाय डिफॉल्ट फाइव होगा ही होगा, ये सिंगल एलिमेंट है तो कर, करली ब्रेस में फाइव हो जाएगा, ये बन गया। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे समझ सकते हैं ए इक्वल टू केवल फाइव लिखा है, करली ब्रेस नहीं लगाया है। करली ब्रेस लगाएंगे मतलब कि अब फाइव मतलब नल, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है तो यहाँ पे क्या होगा, केवल केवल हम, क्योंकि बाय डिफॉल्ट फाइव तो सभी का सभी सेट का सबसेट होता ही है, तो इसको हम केवल केवल फाइव लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से सॉल्व हो जाएगा। अब सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो एग्जाम में आता है आपका, पूछा था power set of any set has two power n element, कैसे प्रूफ तो कीजिए, कैसे Formula आप लगा कर रहे हैं, तो इसका प्रूफ भी हम आपको करके दिखाते हैं। प्रूफ करने से पहले एक एग्जाम्पल को फिर से देख लेते हैं, ताकि इसी को हेल्प लेके प्रूफ करेंगे तो और इजीली समझ में आएगा आपका। यहाँ पे एक सेट है ए, तीन एलिमेंट है one two three, number of element कितने हो जाएंगे इसमें, Power set में नंबर ऑफ एलिमेंट हो जाएंगे टू पावर एन मतलब एट, ठीक है। क्या बनेगा पी ए अगर इसका निकालेंगे तो Power set निकल जाएगा, क्या बन जाएगा, एक तो हो गया फाइव, फाइव क्योंकि होगा, वन टू थ्री वन टू एक साथ आ जाएगा एक बार, वन थ्री एक साथ आ जाएगा एंड टू थ्री एक साथ आ जाएगा, और एक बार वन टू थ्री ये एक साथ आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए सारे बन गए ना Power set, आठ होने चाहिए, आठ बन गए, one two three four five six seven eight. ठीक है, प्रूफ समझने के लिए इसका हम हेल्प लेंगे। अच्छा, एक चीज यहाँ पर आइडेंटिफाई कीजिए, फाइव तो वन टाइम्स आया है, मतलब ऐसे वन एलिमेंट यहाँ पे काउंट हो रहा है क्योंकि इस एट के Counting में फाइव का भी Counting है। ये एक एक एलिमेंट के साथ कितने आए? तीन। दो दो एलिमेंट के साथ कितने आए? तीन। ठीक है, और तीन एलिमेंट के साथ कितने आए? एक आया। अब इसी से आपको समझ में आएगा यहाँ पे अगर हम देखिए करते हैं ऐसे, number of subset with one element, number of subset using n element, इस केस में देखिए कितने हैं, इसको छोड़ दिए फाइव, क्योंकि फाइव तो हम यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ऐड किए हैं क्योंकि वो नल के केस में नल ऐड होता ही होता है। तो यहाँ पे कितने हैं? तीन। क्या हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, थ्री सी वन लिख सकते हैं, थ्री सी वन लिख सकते हैं, क्योंकि जब हम सॉल्व करेंगे, देखिए इस फार्मूले देखिए जो होता है एन सी आर का Formula, अगर हम लें एन सी आर क्या होता है, factorial n divide by factorial r multiply by factorial n minus r. ठीक है, अगर इस फार्मूले से इसको हम सॉल्व करें तो factorial three by factorial one multiply by factorial three minus two कितना आ जाएगा, three multiply by two divide by one हो जाएगा, यहाँ पर वन है, डिवाइड बाई टू, टू से टू गया, टू से टू कट गया, कितना आया थ्री। देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो यही आया। अगर इसका हम जनरल Formula लिखें तो जनरल Formula क्या हो सकता है, N C one. General means अगर एन को हम जनरल मान के चलते हैं। इसी तरीके से अगर number of subset with है टू एलिमेंट लेके चलते हैं, टू एलिमेंट, तो कितना आया यहाँ पे देखिए, कितना आया यहाँ पे वन टू थ्री, ये भी थ्री आया हुआ है। तो क्या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं थ्री सी टू। अब थ्री सी टू को सॉल्व करके देखिए, थ्री सी टू को सॉल्व करके देखिए क्या आता है, क्या थ्री आता है। अगर हम यहाँ पे इसी फार्मूला रखते हैं तो three multiply by two divide by two multiply by one, three minus two one हो जाएगा, टू से टू थ्री आ जाएगा। देखिए फिर थ्री आ गया, मतलब इसको हम लिख सकते हैं एन सी टू जनरल फॉर्म में। जब हम एन का केस लेके चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने थ्री इससे लिया मैच करने के लिए, तो जनरल फॉर्म क्या हो जाएगा, एन सी टू। ऐसे ही अगर हम थ्री एलिमेंट के साथ देखें, थ्री एलिमेंट के साथ, तो यहाँ पर कितने आया वन, क्या हम इसको लिख सकते हैं three C three C three. देखिए काउंट करके देख लीजिए, अगर हम थ्री रखते हैं तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, factorial three divide by factorial three और factorial three minus three zero zero एक जीरो हो जाएगा तो वन हो जाएगा इसकी वैल्यू, थ्री से थ्री वन, तो वन आ गया ना, तो इसको हम लिख सकते हैं एन सी थ्री। ऐसे ही अगर हम एन एलिमेंट के साथ देखें, एन एलिमेंट के साथ, तो क्या हो जाएगा, जनरल फॉर्म इसका क्या हो जाएगा, एन सी एन। ठीक है, अब यहां तक समझ में आ गया आपको। अब देखिए, अब इन्हीं को, इन्हीं को अगर हम ऐड करते हैं, इन्हीं को ऐड करते हैं, तभी तो ये total number of element eight बन रहा है। तो इन्हीं को ऐड, लेकिन इनके साथ एक फाइव ऐड हुआ है, तो हम अगर हम टोटल निकालें पी ए, तो क्या हो सकता है, पी ए टोटल मतलब कि टोटल नंबर अगर निकालें हम उसको, तो क्या नंबर निकल सकता है, वन प्लस वन, मतलब इसको हम वन काउंट कर रहे हैं, one plus N C one plus N C two plus N C three up to N C N. Clear है ना, ये Formula बन रहा है ना, क्योंकि वन हम इसको वन काउंट कर रहे हैं, बाकी इन सब का इस फार्मूले से निकल गए यहाँ पे। ठीक है, अब इस फार्मूले को देखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट Formula है। ये जनरली आप जब mathematics पढ़े होंगे आ, क्लास ट्वेल्थ लेवल पे या फर्स्ट ईयर में पढ़े होंगे, तो ये Formula आपको वहाँ आया होगा। ये Formula होता है x plus a power n equal to N C zero x power n plus N C one dot x power n minus one dot a plus N C two dot x power n minus two dot a h का a power two plus up to N C n तक। इस तरह से Formula आपने देखा होगा। अगर इस फार्मूले में हम put value x equal to one and a equal to one, अगर दोनों की वैल्यू हम यहाँ पे वन पुट कर दें तो क्या हो जाएगा, one plus one power n equal to, देखिए यहाँ पे वन रखेंगे तो वन पावर वन कोई वैल्यू, इसकी, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, इस टोटल की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, क्योंकि ए और एक्स दोनों की वैल्यू हम वन रख रहे हैं, तो इसकी टोटल वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी भी वन हो जाएगी, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, तो बचेगा क्या इस फार्मूले से देखिए N C zero plus N C one plus N C two Plus plus up to N C N, ठीक है। अब देखिए एक तो यहां से Formula मुझे मिला, एक Formula ये भी है। इसमें देखिए अगर हम इसको देखते हैं, इस वाले को, यहां से ये चीज निकला था ना, अगर हम इस वन के जगह, इस वन के जगह क्या हम एन सी जीरो लिख सकते हैं? देखिए क्योंकि एन सी जीरो, एन की कोई भी वैल्यू हम रखें यहाँ पे वन ही आएगा। एन सी जीरो निकाल कर कैलकुलेट करेंगे तो एन सी जीरो, तो यहाँ पे वन ही आएगा हमेशा, मतलब इस वन के जगह हम एन सी जीरो लिख सकते हैं। तो एन सी जीरो लिख लेंगे तो इस वाले Formula को हम रीराइट कर रहे हैं, इस वाले फार्मूले को N C zero plus N C one plus N C two plus N C three, अगर आप आगे लिखना चाहें लिख लेते हैं, आ जाएगा एन सी एन तक, ठीक है। अब अगर हम इसको, इस दोनों को मैच करें तो ये दोनों देखिए राइट साइड के दोनों सेम ही हैं, दोनों सेम है, मतलब इक्वल टू, इसके इक्वल टू हम लिख सकते हैं one plus one power N, इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा टू पावर एन। यही मुझे प्रूव करना था, तो आपका आंसर यहाँ से निकल गया। होप सो कंसेप्ट एकदम से क्लियर हो गया होगा आपका। अभी भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कीजिएगा, इसको हम आपका डाउट क्लियर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बात करते हैं कॉम्बिनेशंस ऑफ सेट का। Thank you so much.